आपूई ऐसे स्वागत है हमारे आउनलान वेपिटर चयनल पे मैं हूँ सेंजए इस वीडियो सेशन में हम एक admin panel develop करने वाले हैं using laravel framework और इस वीडियो सेशन में हम देखने वाले हैं कि जो admin panel हम develop करेंगे using वाइगर कंपोजर पैकेज मेरी के रिक्वेस्ट है अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफ़र चैनल को सब्सक्राइब करते हैं ताकि आने वाले वीडियों के लिटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे इस वीडियो सेशन में गाईज जो हम एड्मिन पैनल क्रियेट करने वाले हैं यूजिंग वाइगर पैकेज उसके अंदर काफी सारे फीचर्स होने वाले हैं आप उस आर्मिन पैनल को यूज़ करके आप अपने तरीके से भी कस्टमाइज फीचर्स पर इंटिगेट कर सकते हो इस वीडियो के लिए हमारे पास एक आर्टिकल है इस ब्लॉगिंग वैप साइट पर अगर मैं जाओं इस ब्लॉगिंग वैप साइट पर किसी भी आर्टिकल पर अगर मैं क्लिक करूँ उसके बाद single article जो detailed page है उसके अगर search icon पर click करूँगा और simple सा keyword type करूँगा वोईगर and request करेंगे हम उसके बाद हमारे पास एक article available होगा that is how to create admin panel using Voyager मैं इसके single article detailed page पर जाऊँगा और इस article पर guys आपको A to Z detail मिलने वाले हैं कि आप admin panel कैसे set कर सकते हो using Voyager package इस admin panel को install करने के लिए हमें अपने system में laravel setup भी करना होगा so laravel setup करने के लिए हमें composer command run करना होगा so अगर आपके system में composer installed नहीं है सबसे पहले आप composer install करें और अगर composer installed है तो आप कैसे verify करोगे simply मैं जाओंगा terminal पे अगर आप windows operating system user हो आप जाओगे command prompt पे और वहाँ पे जाने के बाद अगर मैं type करूँ composer एंदर प्रास करूँ अगर आपके सामने ये commands के list अगर visible है it means composer आपके system में installed है otherwise आपको composer install करना पड़ेगा so सबसे पहले composer आपको install करना है उसके बाद ये जो command है इस command के तो हम Laravel setup को install करने वाले मैं इसे copy करूँगा terminal पे जाओंगा इसे मैं paste करूँगा और यहाँ पर जो यह blog था यह project folder name मैं इसे रखूँगा admin वो अगर आप कोई भी नाम रख सकते हैं मैं enterprise करूँगा so हम यहाँ पर एक Laravel setup install करने वाले हैं जिसका version आप देख सकते हो 8.6.2 जो कि current version है आप जब install कर रहे होगे यह version हो सकता update हो जाए हम थोड़ा wait कर लेते हैं so successfully guys हमने Laravel install कर लिया है अगर मैं चाहूँ folder structure में यह रहा हो folder जो कि हमने अभी install किया है सबसे पहले मैं इस folder को अपने editor में open करूँगा मैं इस open करने वाला हूँ VS code editor में so successfully हमने अपने उस project को means Laravel setup को import कर लिया है अपने इस VS code में उसके बाद जो next task है हमारा वो database connection setup अगर मैं जाओ आर्टिकल पे scroll करूँ यहाँ पर हमारे पास install voigar for Laravel है बट हम database setup करने वाले हैं so सबसे पहले हम database create करेंगे मैं जाओंगा अपने phmi admin में और यहाँ पर create करने वाले हैं admin voigar मैं इसे copy करूँगा create कर दूँगा so हमारे इस database में जो हमने create किया है फिलाला भी कोई table नहीं है मैं जाओंगा editor पे और database connection strings को specify करने के लिए Laravel setup में हम use करते हैं .env file so इस application में हमारे पास .env file आप देख सकते हो available है और यह रहा हमारा .env में database connection strings so database name जो हमने create किया है admin voigar मेरे phmi admin के case में जो username and password है वो है admin admin at 123 so successfully मैंने database connect कर लिया है उसके बाद जैसा कि हमने discuss किया हम एक admin panel create करने वाले हैं using voigar package अब यह voigar क्या है ? यह composer package है जिसको install करने के लिए हम composer use करने वाले हैं और उस composer के थुरू हम इसको अपने Laravel setup में install करेंगे और after installation कुछ और basic से commands हैं जिसको execute करने के बाद हम admin panel set कर सकते हैं सो मैं जाओंगा article पे सो यहां पर देख सकते हो by using composer we will install voigar इसलिए मैंने कहा अगर आपके system में composer नहीं है सबसे पहले आपको composer install करना पड़ेगा उसके बाद Laravel setup database connection and next composer package installation मैं इसे copy करूँगा टर्मिनल पे जाओंगा और यहां जाने के बाद सबसे पहले हम उस setup में जाएंगे जो कि हमने install किया है अगर मैं list करूँ सो यह setup हमने download किया था अगर मैं इसके अंदर जाओं admin voigar याद रहे आपको जितनी भी commands चलाने हैं आपको उसी setup के अंदर चलाने हैं जो कि अभी आभी आपने install किया है मैं enterprise करूँगा यह composer command है तो successfully guys हमने वो composer package अपने setup पे install कर लिया है अगर verify करना हो successful installation हुई है नहीं उसके लिए मैं जाओंगा editor पे और composer एक dependency manager है जो PHP गर dependencies को install करता है लावेल हमारा PHP framework है तो इस लावेल setup में हमारे पास एक file होगा composer.json जो हमने package अभी इंस्टॉल किया है वो package हमारे composer.json में available होगा और हम देख सकते हैं tcg forward slash voigar 1.5 version मैं जाओंगा article पे मैं scroll करूंगा scroll करने के बाद जो हमारा next step है database connection जो कि already हमने setup कर लिया है उसके बाद है run voigar installer laravel जो हमने composer package इंस्टॉल किया है उसके थुरू हमारे पास कुछ commands available है अब कौन-कौन से commands available है उसके लिए मैं जाओंगा अपने PHP artisan command list में PHP artisan enterprise करूंगा यहां पर देख सकते हमारे पास एक section available है voigar अगर मैं voigar colon admin अगर मैं run करता हूं make sure there is a user with the admin rule that has all the necessary permissions साथ ही साथ हमारे पास voigar controllers और voigar install so यह सारे commands available है क्योंकि हमने laravel package install किया है मैं जाओंगा अपने article पे उसके बाद यहां पर हमारे पास दो options है admin panel को create करने के लिए जो first option है वो है without dummy data अगर हम यह command execute करते है it means PHP artisan voigar install अगर हम यह command install करते है without any flag so हमारे जो laravel setup है उसमें admin panel set हो जाएगा बट हमारे पास कोई भी dummy data नहीं होगा वह admin panel बिल्कुल ही blank होगा अगर हम चाहते है इन case की admin panel हम create करें उसके अंदर कुछ dummy data भी होना चाहिए ताकि हम उसे proper तरीके से test कर पाए so उसके लिए हमारे पास एक alternative command है PHP artisan voigar install वही command है बट यहां पर हमने एक extra flag पास किया है that is with dummy so हम इस command को execute करने वाले हैं copy करूंगा terminal पर जाऊंगा इससे हम यह paste करेंगे and press enter successfully guys हम देख सकते हैं हमारा वो command जो हमने execute किया था वो execute हो चुका है इस command ने काफी जारे task किया है सबसे पहले इसने mince folder को publish किया है उसके बाद migrations folder को इसने migrate किया है migrate करने का in the sense है जो database हमने create किया था उसके अंदर इसने tables को create किया है हम देख सकते हैं total 18 tables create हुए है उसके बाद इसने कुछ seeders files को seed किया है जिसके through dummy data को इन tables में insert किया है आप इनके number of rows देख सकते हैं इस table हमारे पास 2 rows है 55, 56 इस तरह के से काफी dummy data इन tables में available है साथ ही साथ अगर मैं जाओ terminal पे यहाँ पर काफी सारे folders देख सकते हो जो कि vendor folder से हमारे इस folder में इन्होंने copy किया है हमारे dummy content को इस location से इस location में copy किया है सो जो command हमने execute किया था उसने काफी सारे comments काफी सारे tasks किये हैं अगर मैं जाओ browser पे सो next अब हमारे पास जो next option है वो है application testing successful तरीके से हमने वोईगर के थूँ वोईगर composer package के थूँ admin panel set कर लिया है सारे tables को create कर लिया साथ ही साथ database cdb कर लिया अब next है application testing मैं जाओंगा टर्मिनल पे और हम यहाँ पर development server स्टार्ट करने वाले है php artisan serve अगर मैं enter press करूँ हमारे development server स्टार्ट हो चुका है अगर मैं इसे open करूँगा browser पर जाओंगा यह एक नया tab open करेगा उसके बाद हमें जो url में type करना है admin panel के लिए वो होगा forward slash admin अगर मैं type करूँ admin enter press करूँगा हम देख सकते हमारे पास एक pre-built admin panel available है using voigar package यहाँ पर हमारे पास एक login form है means sign in form उसके अंदर email address and password pass करना है यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास email address and password available है for testing मैं इसे copy करूँगा और हम यहाँ पर इसे use करने वाले है admin at that admin dot com password password है अगर मैं login पर click करूँ so successfully guys हम देख सकते हमारे पास एक task word available है जिसके अंदर काफी सारे options है like rules, users, media, post, pages, categories, tools, settings और in sections के अंदर काफी सारे functionalities भी हैं अगर मैं users पर click करूँ so तो यहाँ पर हमारे पास add new यह रही हमारे पास users की listing जहाँ पर एक admin user created है इसके अंदर हमारे पास options है like for delete, edit and view option अगर मैं click करूँ post section पर हमारे पास post का section भी available है so यह है guys एक Laravel admin panel using voyager composer package अगर मैं log out करूँ simple log out इसके अंदर कुछ issues है images का आप उसे manual तरीके से भी अपने programming सही से correct कर सकते हो बट हमारे पास admin panel available है आप इसको customize कर सकते हो अपने custom features को भी add कर सकते हो और इसके दिए features के साथ अपने features को भी enhance कर सकते हो अब अगर मैं बात करूँ इसके customization की customization हम कैसे करेंगे इसके proper files को हम कहां find करेंगे so सबसे पहले अगर मैं जाओ routes web.php हमारे पास आप देखोगे voyager install करते ही हमारे पास web.php में route available है एक single route है बट यहाँ पर इस application का means इस admin panel का काफी सारे routes हैं अगर मैं फिर से login करूँ जैसा कि जो route एक available है admin उसके बाद मैं rules पर click करूँगा admin forward slash rules users पर click करूँगा admin forward slash users so यह सारे routes जो basically available हैं वो कहां से आ रहे हैं so यहाँ पर हमारे पास एक route group है जिसके पास prefix admin है इसका मतलब कि जितने भी हम जितने भी लिंक्स पर हम click करेंगे उनका जो urls create होगा उसका एक prefix होगा called admin और यहाँ पर जो गौर करने वाद हैं हमारे पास एक available headline voigar scope resolution operator routes यह routes एक method है जो की area of routes return करता है अगर इस सारे routes को हमें देखना हो मैं जाओंगा अपने इस terminal पे मैं इसे zoom out कर लूँगा उसके बाद अगर मैं development server close कर दूँ command type करने वाले हैं php artition route list enterprise करेंगे enterprise करते ही आप देख सकते हो सारे application के available routes जो की हमारे सारे operations को complete करने वाले हैं इसी तरीके से आप routes को debug करके आप middlewares को debug करके आप किसी भी controllers के अंदर किसी भी files के अंदर जा सकते हो वैसे अगर मैं बात करो files की मैं वापिस से जाओंगा अपने article पे यह वो सारे generated files हैं जहां पर जाकर के आप customization को आगे enhance कर सकते हो अगर मैं जाओंगा अपने editor पे यहां पर अगर folder structure find करना हो अपने voigar package जो हमने install किया है उसके लिए हम चाहेंगे vendor folder में इस vendor folder के अंदर आपको एक folder मिलेगा call tcg यह रहा हमारा tcg folder इस tcg के अंदर हमारे पास available हैं आप देख सकते हो migrations यह वही सारे migrations हैं जो उस command को execute करते वग सारे migrate हुए थे इसी तरीके से हमारे पास resources जहां views files stored हैं उसके बाद src जहां पर हमारे controllers, middlewares, commands, database काफी कुछ available है इसी तरीके से अगर मैं बात करूँ routes की हमारे पास voyga.php है और इस file में आपको वह सारे routes मिल जाएंगे जो हमने अभी अभी terminal पे देखा है इसी तरीके से guys आप इसके core files को छेड़ करके core files को देख करके आप इसके features को enhance कर सकते हो अगर मैं जाओ आर्टिकल पे एक last step जो video close करने के पहले मैं बताना चाहता हूँ ये कि आपके पास एक user available है जैसा कि हमने यहाँ देखा अगर आप इस user पे interested नहीं हो आप एक और admin create कर सकते हो using terminal ये हमें वाइगर प्रोवाइड करता है simply जो syntax है जैसा कि हमने spark command में देखा था अगर मैं इसे zoom कर लूँ zoom in close कर दूँ php artisan so यहाँ पर जो हमारे पास एक command एक और वाइगर admin ये क्या करता है ये command admin user role create करता है अगर मैं जहूँ ब्राउजर पर so यहाँ पर हमारे पास है command available php artisan voyager admin उसके बाद email address पास करनी है and create जो password ये create करेगा dynamic तरीके से ये terminal पर हमें पूछेगा मैं वापे से terminal पर जाऊँगा मैं इसे clear करूँगा php artisan voyager admin और हम एक means email address पास करने वाले है test at gmail.com and create as a flag enter पास करने वाले है ये admin name पूछ रहा है अगर मैं type करूँ test password मैं type करूँगा 126 confirm password 126 हमारा admin role create हो चुका है अगर मैं development server start करूँ php artisan serve dowser पर जाऊँगा reload करेंगे हम इसे उसके बाद अगर मैं इस user role को means इस admin को अगर मैं log out करूँ जो हमने create किया है test at gmail.com password from 126 login पर क्लिक करेंगे successful तरीके से हम देख सकते है ये हमारा admin task board है और हमने वही user details use किये हैं जो हमने अवी-वी create किया है so ये है guys liable admin panel development tutorial using voyager composer package अगर कोई भी command आपको अगर समझना हो आप इस article का help ले सकते हो ये है fastest way अपनी admin panels को create करने का साथ ही साथ हमने customizations files के बारे में बात करी जहां पर आप काम करके इनके files को देख करके customize तरीके से change करके आप इनके features को और increase कर सकते हो so for this video session guys thank you for watching and have a great day